हालो फ्रेंड्स वागते आकामाई चनल पर आज हम आपके लिए क्या हैं सब्जियों के राजा आलू से बनने आला बहुत ही जादा चटफटा सा कुर्गुरा सा करासा नास्ता जिसे खा कर आपको मज़ा ही आ जाएगा और इस नास्ते की खासियत यह है कि हम इसे बनाएंगे कच्चे आलू से तो टाइंग की बचते गैस की बचते तो चलिए फटा फट बनाना सुरू करते हैं उससे पहले अगर आपने मेरे चलर को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरू सब्सक्राइब कर लेना साथ ही नोट्विकेशन विलको आन करना ताकि जैसे वीडियो अफ्लो करते हैं तो यहां पर देखिए एक बड़े साइज के वरतल में तीन से चार ग्लास पानी लिया है अब इसके अंदर हम डालेंगे एक टीस्पून तक नमक और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके अंदर हम अपने आलू को डुबा कर पांच मिनट का टाइम दें तो फ्राइड यहां पर मैंने छोटा दा मिक्सी का जाल लिया है विसके अंदर हम डालेंगे अदरक जो हमने इस तरह से मोटा मोटा कटके लिया है डेर इंच की अदरक थी और अगर आप अदरक नहीं खाते तो आप इसके विनाई बना सकते आप इसमें डालेंगे लेस्व अगर आप लसुन भी खाते तो लसुन को भी हटा सकते लेकिन अदरक लसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अगर आप खाते तो जरूर डालना अब स्पाइसी के लिए हम इसमें डालने दो ग्रीन चिली जिसको हम इस तरह से तोड़ कर डालेंगे अगर आप लोग अब सारी चीजों को हम दरदरा पीस लेंगे एक से दो बार मिक्सी को चला चला कर रोप के पीस देंगे ताकि यह दरदरा पीसे तो चलिए पीस के लेके आते हैं फिर आपको दिखाते हैं तो फ्रेंड मैंने इसको पीस लिया है चलिए आपको हम दिखा देते हैं यह देख करते हुए तो आलु देखी हमारा अरे अच्छा से हो गया है अब हम क्या करेंगे को प्राइट यहां पे ग्रेटर लिए हैं ग्रेटर में 3 हो थे तो आपको कौन साinsky ok plant अलेरा नहीं लेला है यहीं सबसे मोटा वाला होता है इससे हमने से हमारे जो के लच्षे वह मोटे मोटे निकले गे और हमें मोटे लच्षसे पतले कर लेंगे इन लंबा लंबा लच्षे दरा से पड़ा पर फुरुंद के लिए दरते अमिल लथ अब इसको हम तुरंट बुन पॉल पानी में डाल देंगे आप चाहें तो normal water में डाल सकते और इसको हम बहुत अच्छे से मलमल के वाश करेंगे तो जैसे हम चावल को धुलते उसी तरीके से हमको भी इसे भी दुलना है इस तरह से दोनों हादों का इस्तमाल करते वे अच्छे से इसको मलमल के धुलिए ताकि ज पाणि आप फेकना मत आप इसको पौधों में डालेंगे तो पौधों की growth काफी अच्छी होगी और आप चाहे तो बोतल भरके रत सकते हैं और आप में डौक सकते हैं उससे आपके डौक सक्कर 2-3 दिल में Review सेड़ने के बार किटना सफेद और ने की तरफ वेस्थ पाल डाले हैं डालेंगे उइल लमसम half teaspoon तक ज्यादा oil नहीं डालना है तो आप घी और बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं ये देखिए half teaspoon तक मैंने oil डाल दिया है oil जब हमारा हलका सा गरम हो जाएगा तब इसमें हम तीन चीज़े डालेंगे जिसको मैंने एक साथ मिला लिया है इसमें मैंने लिया है थोड़ी सी राई, थोड़ा सा सौफ, थोड़ा सा अजवाईन तीनों को मिला कर एक बड़ा चम्मज बन चुका है और इसको हम डालेंगे तो बहुत ही अच्छी खुसबू और तेस दोनों आएगा तो ये बहुत जल्दी चटकने लगता है तो आपको इसको से 5-6 सेकंड ही पकाना है और हमारा जो ग्रीन वाला मसाला था जो हमने रैडी करके रखा था उसको हम यहाँ पर डाल देंगे सारी चीजों को हम अच्छे से भूनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन दूर हो जाए और अध्रक और लहसुन की इसमें निकल जाए इसको अच्छे से भूनना है आपको तो फ्रैंट 10-15 सेकंड मैंने साई चीजों को भून लिया आप इसमें हम डालेंगे एक बड़ी ग्लास पानी अगर आप छोटी ग्लास डालेंगे तो आपको दो ग्लास लग जाएगा और इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए एक उबाल आने का वेट करेंगे तो प्रैंट अबाल आना सुरू होगे आप इसमें थोड़ी सी कुटी होई लालबेश डालेंगे हाफ टीस्पून तक टे अच्छे से तो प्रैंट देखिए एक वाल वापस से आ चुका है और देखिए सारे फ्लेवर आपस में बिल्कूर अच्छे से मिल गए अब हम इसमें डालेंगे एक चमब चाट मसाला ताकि यह चटपटा बने और इसको हमें लाश्ट में डालना है और अब इसके बाद हम अब इसमें डालेंगे अपने आलू के लच्छे जो हमने ग्रेर करके रखे हैं और इन लच्छो को हम सिर्फ एक मिनट तक पकाएंगे घड़ी देखकर हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है नहीं तो यह गल जाएंगे और हमें इसको गलारा नहीं है सिर्फ पचास परसंद त तो आप इसको एक बार मिक्सी जाल में डालकर ग्राइंड कर लेंसा यहाँ पर हमने वेट ने 50 ग्राम ली है नाप में एक छोटी कटोरी है जिसको हम एक साथ नहीं डालेंगे थोगा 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 जाएंगे इस तरीके से इससे आपकी सूजी को पकने का टाइम भी और साथ ने जगा का नाम लिखना मत भूलना तो देखिए जिस तरीके से मैं बना रही हो उसी तरीके से आपको भी बनाना है थोड़ा तो सूजी डाल कर मिक्स करना है एक साथ सूजी डालेंगे तो गुटले भी पड़ जाएंगी और अच्छा टेक्स्चर भी नहीं आएगा तो यह देखिए मैंने सारी सूजी डाल कर दी है और अगर नाम में बता है तो एक छोटी कटोरी है बड़ी कटोरी मत लेना अगर बड़ी कटोरी है तो सिर्फ आधा कटोरी लेना ज्यादा सूजी की जुरूरत नहीं पड़ेगी और अब इसको हम कंटीनू चलाते हुए अ जैसे ही थोड़ा सा और सूखा हो जाएगा अब इसको हम एक प्लेट में निकाल कर थंदा करेंगे तो जब तक यह थंदा हो रहा है दूसरा काम कर लेते हैं इसे साइड ने रख देते हैं बड़े साइच का बड़ता लेंगे अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच मैदा आ काफी है तो अधाई चम्मच चाट मसाला अचाएगा अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और आप इसमें थोड़ा थोड़ा पाई डालेंगे इसका एक पतला सा गोल बनाएंगे जो बहुत ज़दा पतला नहीं होना चाहिए बहुत ज़दा गाड लग जाएगा तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पाई डालके हम इसका गोल रेडी करेंगे तो यहां पर देखें मैंने आधे गलास पानी का इस्तमाल किया है और हमें बहुत ज़दा पतला गोल भी नहीं चाहिए तो इस तरीके से होना चाहिए और सारी गुटलिया हम इसक तो इसलिए शुरुआत ने बहुत ज़दा थेक्मत बनाना तो यह देखिया आलू का जो मिश्टन था यह थंड़ा हो गया है अब अपने हाथों पर थोड़ा से हम और अप्लाई करेंगे एक से दो बून ज़्यादा नहीं यह देखिए इस तरह से ताकि यह चिपके ना औ इसको अच्छे से घ्रिज कर लेंगे और अब हम इसका सेव देंगे आप किशी भी शेप का बना सकते हैं इसको तो मैं इसे बहुत ही आसान सेव दूंगी कटलेट का सेव दूंगी तो कटलेट मचा किम को इसके उपर लेयर भी चड़ानी है तो अगर मोटा होगा तो पतला सा इसका कटलेर बनाना है जो काफी कुरकुरा और क्रिस्पी होगा आप चाहे तो बिरा लेयर लगाए भी बना सकते हैं ऐसे भी बन जाएगा लेकिन थोड़ा सा लुक देने के लिए मैं लगा रही हूं आपकी इपनी मर्दी है अगर आप चाहे तो सिंपल भी बना सकत हवावावन दिम्टे में भरके और जब आपके महमान करें आपनासकते हैं आप साव बना सकते हैं निए तो चलिया ने पटाब बनानास करते हैं तो यहाँ पर मैंने बड़ा वाला Mi действ का जाल लिया है यसमें हम दालेंमें तो यहाँ देखें में ब्रावन वारी मैं इसतमाल कर सकते इसको हम मैं ब्रेद गयंगे अगर आप वह में बहुत दिन को चला कर रोग देना तो अब चलिए इसको फटाफट एक बड़तर में टास्वर कर लेतने यह देखिए हमारा रैडी हो चुका है और हम फटाफट बनाना शुरू करेंगे तो यहां पर यह देखिए हमारा बिल्कुल अच्छे से फोल गया है इसको हम लास्ट बार फेट ले कि हम जणाने हैं यह देखिए हैं और शूक है आतों से हम इसको पर इस तरह से अप्लाई करेंगे यानि इसको कोट कर लेंगे बिल्कुल अच्छे से हमारा कोर्टिम होना चाहिए तो इसी तरीके से हरे से अफ भागी भी रडी कर लेते फिर आफ्ट से मिलते हैं तो तो देखिए तेल हमारा अच्छे से गरम हो चुका है अब हम इसके इंदर डाल देंगे तो यहां पर जब तक आपका तेल अच्छे से गरम ना हो आपको नहीं डालना है और एक बार जब तेल गरम हो जाएगा तो आप इस तरह से फटा-फट डालते जाएए तो एक बार को दिखाएंगे कितना बढ़ा कलर आ गया यह देखिए कितना बढ़तिन तरीके से हमारा कोख हो गया है तो आप चाहें तो चम्मत से भी टर्न कर सकते हैं अब यहां पर हम इसको दूसरे साइड से भी दो मिनट पकाएंगे और फिर हम इसको निकाल लेंगे तो फ्रैंड द तरीके से हम बाकी बना लेंगे फिर आफ से मिलते नहीं तो वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी यह देखिए इस तरह से रखना जरूर ताकि जो अश्टा तेल है वह वापस चला जाए तो फ्रैंड बनकर रेड़ी हो चुका है हमारा बहुत ही जड़ा चरपटा सा इससे दिखा देते हैं और अब हम आपको दिखाएंगे कितना क्रिस्पी है यह देखिए बहुत ही जड़ा क्रिस्पी है और अंदर से काफी जड़ा सौट है बच्चे से लेके बजरू तक इसे खा सकते है और लच्छे हमारे बिल्कु इच्छे से कुक हो गए है और इस व बना कर देखना चटनी के साथ आपको मज़ा जाएगा कैसी लगी आपको रेस्पी कमेंट बाक्स में जरू बताना रेस्पी फसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना से कर देना अगर आप हमाई चैनल पर पहली बारा है तो हमाई चैनल को जरू सब्सक्राइब करना तब तक इस रेस्पी को बनाएए खाये लव यू आल बाएं टेक कियर